आयर्वेद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तों आप लोग हमारे चैनल आज ही सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें दोस्तों हम जो नुस्खे बताते हैं वो वैद्यों की राय के मताविक होते हैं इसलिए आप अपने रिष्टेदारों को कहें अपने जान प पहार के लालच से बचना इतना भी आसान नहीं है लेकिन भारतिय घरों में दलिये के रूप में जाना जाने वाला मोटा पिसा गेहूं इस धारना को गलत सावित करता है दलिया ना केवल स्वास्त के लिहास से अच्छा होता है बलकि स्वादिष्ट भी होता है और बजन को गठाने में मददगार भी सावित होता है दलिया गेहुं को दरदरा पीसकर बनता है इसमें फाइवर, प्रोटीन, बाइटामिन B भरपूर मात्रा में होते हैं दलिया खाने से बौडी में फैट नहीं बनता और शरीर फिट रहता है आईए जान लेते हैं कि दलिया खाने से शरीर का बजन कैसे कम होता है दोस्तो एक अमेरिका में शोध हुआ उसके मताबिक ये पाया गया की नाश्टे में दलिया खाने से लंबे समय तक पेट भरे होने का एहसास होता है और अगले भोजन तक आप कम मात्रा में कैलोरी का उपभोग करते हैं शोध के नतीजे में पाया गया कि सुभे के नाश्टे में शरकरा युक्त कार्न फ्लेक्स और दलिया की समान कैलोरी वाला नाश्टा करने के बावजूद दलिया के नाश्टे से त्रप्ती का एहसास अपेक्षा करत ज्यादा देर तक रहता है ये लो कैलोरी युक्त अनाज माना जाता है मित्रो दलिया में अन्य आहर की अपेक्षा कम कैलोरी होती है जिसे शरीर को उर्जा मिलती है लेकिन इससे मोटापा नहीं वड़ता है दलिया बहुत कम घनतों वाला फूर है जिसे शरीर का वजन घटाने में आसानी होती है नियमित आधहार पर दलिया खाने से आपको बहुत कम मात्रा में कैलोरी मिलती है लेकिन यह आपकी पोशन सम्मं अंदी सभी जरूरतों को पूरा करता है दोस्तों ये फाइवर से युक्त होता है गेहों की भूसी और गेहों के बीज की मौजूदगी के कारण दलिया फाइवर का बहुत अच्छा श्रोत माना जाता है फाइवर पाचन स्वास्त और शरीर के कारे को सही तरीके से करने में बजन कम कर सकते हैं दोस्तों ये एंटी ऑक्सिडेंट युक्त अनाज होता है दलिया में भरपूर मात्रा में एंटी ऑक्सिडेंट होते हैं जो शरीर से विशेले तत्वों को निकाल कर शरीर में स्फूर्ती लाते हैं इसके सेवन से शरीर में अनाविशक तत्वों में भी कमी आती है और शरीर के सभी कारे सो चारी रूप से चलते हैं एंटियोक्षिडेंट के कारण आपका जो पेट है वो बिल्कुल ठीक बना रहता है और वजन कम करने में मदद मिलती है धीरे धीरे अबशोशित होना दलिये का एक बहुत महत्पून गुन होता है दोस्तो ये आम हैं दलिया खाने से शरीर इसलिए कम होता है क्योंकि ये शरीर द्वारा धीरे धीरे अबशोशित होता है दोस्तो इसमें लो ग्लाइसमिक इंडेकस होता है एक glycemic इंडेकस किसी विशेश भोज़न से कितनी चीनी परीवर्थित होती है ये मापने के लिए प्रियोक किया जाता है हाई इंडेकस अधिक चीनी को इंगित करता है और लो इंडेकस बजन घटाने की कुशिश कर रहे लोगों के लिए सबसे अच्छे होते हैं और दलिया भी ऐसा ही आहार है यह धीरे-धीरे भोजन को अफशोषित करता है और बलड शोगर को संतुलित करने में मदद करता है दोस्तों यह उच्छ प्रोटीन का श्रोत माना जाता है दलिया प्रोटीन का बहुत अच्छा श्रोत है आपको बजन गटाने के लिए दलिया खाना चाहिए क्योंकि यह प्रोटीन से भरपूर होता है इसलिए इसमें फैट बिल्कुल नहीं होता इसलिए सुरक्षित प्रोटीन के फैट फ्री शोट को अपने आहार में शामिल करना चाहिए लंबे समय तक इससे भूख नहीं लगती है दोस्त तर नाश्टे में दल्या खाने से दिन भर कम भूग लगती है वजन घटाने के लिए अब आपको अपनी भूग मार का डाइटिंग करने की ज़रूरत नहीं होती नए शोड की माने तो नाश्टे में गर्म दल्या का सेवन करने वाले लोगों के लिए वजन घटाना अन्य लोगों की अपेक्षाकरत अधिक आसान होता है दलिया से ना सिर्फ भूक संतुष्ट होती है बलकि दिन भर स्नेक्स लेने की इच्छा भी कम होती है दोस्तो आप लोग इस वीडियो को देकर आज से ही दलिया खाना मुझे लगता है शुरू कर देंगे दोस्तो आयरवेद समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताएगा इन्नोस खेव वैद्यों की राय के मताविक होते हैं जीवन को नीरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिया आयरवेद समाधान क्योंकि आयरवेद समाधान है हर रोग का निदान